तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं जब भी हम जो है पोस्ट टू Snapchat पे क्लिक करते थे, इसके बाद जो है आपको जो है यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलता था और हम जो है ये वाले लिंक को यहाँ से इस तरह से ड्रॉप करके जो है रिमूव करते थे। इसके बाद जो है हम जब स्नैप किसी को भेजते थे, उस पर्सन को जो है वो स्नैप आता था, वो जो है स्नैप देखता था, उसने जो है स्नैप देखने के बाद उसको पता चल जाता था कि ये जो स्नैप है ये फेक है, क्योंकि जो है आपको यहाँ पे मतलब सामने वाले पर्सन को जो है यहाँ पे एक लिंक देखने को मिलती थी। तो इसके बाद जो है हमारा सारा भांडा फूट जाता था। लेकिन फिकर नॉट दोस्तों, क्योंकि जो है मैं आपको इस वीडियो में इसका सोल्यूशन बताने वाला हूँ। बने रहिए मेरे साथ वीडियो के एंड तक। मेरा नाम है अविराज और आप देख रहे हैं Content Hack. तो इसके लिए जो है हमको सबसे पहले LMK ओपन करना है। ओपन करने के बाद जो है हम यहाँ पे क्यू एंड ए पे क्लिक करेंगे। इसके बाद जो है यहाँ पे जो है हमको प्लस साइन देखने को मिलेगा, हम इस पे क्लिक करेंगे। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो है आपको ध्यान रखना है कि आपको यहाँ पे पोस्ट पे ही रहने देना है। इसके बाद जो है आपको यहाँ पे कैमरा साइन को क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे अपलोड फोटो, वीडियो अपलोड करना चाहे तो वो भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे जो है मैंने एक फ़ोटो सिलेक्ट कर ली है। इसके बाद जो है जब हम पोस्ट टू Snapchat पे क्लिक करते हैं तो हम जो है डायरेक्टली पहुँच जाते हैं अपने Snapchat पे। तो यहाँ पे जो है आप देख सकते हैं इमेज जो है वो लोड हो गई है। इसके बाद जो है हम सबसे पहले इस वाले लिंक को यहाँ से जो है रिमूव कर देते हैं। इसको जो है रिमूव करने के बाद यहाँ पे जो है हमको लगेगा कि हमारी जो लिंक है वो यहाँ से अटैचमेंट रिमूव हो गई है, लेकिन वो जो अटैचमेंट है वो यहाँ पे वैसी की वैसी है, इसीलिए जो है वो लिंक वहाँ पे जाती थी। तो इसके लिए जो है हमको यहाँ पे सिंपली इस वाली अटैचमेंट फाइल को क्लिक करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसके बाद जो है यहाँ पे कुछ इस तरह से लोड होगा। आपको जो है यहाँ पे रिमूव अटैचमेंट पे क्लिक करना है तो हमारी जो अटैचमेंट है वो रिमूव हो जाएंगे। तो दोस्तों अभी आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो स्नैप भेजा था उसकी कुछ भी लिंक यहाँ पे सामने वाले पर्सन को नहीं आई है। वीडियो खत्म हो गई है, अभी आप नाचो।